नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं S P N nine news. स्वागत है आप सभी दर्शकों का मेरे प्रोग्राम में और बात करूंगी इंटरनेशनल रेसलर babita phogat को लेकर। babita phogat ने आज भारतीय जनता पार्टी अपने पिता महावीर फोगाट के साथ ज्वाइन कर ली है और उनकी ज्वाइनिंग जिन्होंने कराई है वो हैं भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता किरेन रिजिजू, जिनकी उपस्थिति में आज पिता और बेटी दोनों ने भाजपा को ज्वाइन कर लिया है। अब babita phogat ने जिस तरह से बीजेपी को ज्वाइन किया है उसके बाद अब पूरी तरह से बातें खुलकर सामने आ रही हैं और कयास ये लगाए जा रहे हैं कि क्या हरियाणा विधानसभा चुनाव के मद्देनजर babita phogat को अमित शाह ने अपनी पार्टी में शामिल कराया है। जाहिर सी बात है कि अमित शाह बहुत वक्त की नज़ाकत को समझते हुए ऐसे ऐसे चेहरों को शामिल कर लेते हैं कि बीजेपी की जीत तय हो जाती है। आपको वो दौर याद दिलाना चाहूंगी जब लोकसभा चुनाव जो इस साल हुए हैं उसमें आप देखिए सनी देओल पर किस तरह से दाव खेल दिया भारतीय जनता पार्टी ने और कहीं ना कहीं सनी देओल जो है सांसद चुनकर आ, उन्होंने सांसद चुनकर वो सफल भी हो गए, सांसद भी बन गए। तो क्या अब ऐसे में हरियाणा विधानसभा चुनाव के मद्देनजर babita phogat जो हैं वो अमित शाह के लिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए संजीवनी साबित होंगी और जो उनके चाहने वाले, क्योंकि वो रेसलर हैं, जाहिर सी बात है उनकी फैन फॉलोइंग ज़बरदस्त है, तो ऐसे में क्या उसका फ़ायदा बीजेपी को मिलेगा और क्या ऐसे में कांग्रेस जो है अब बैकफुट पर और ज़्यादा नजर आ रही हो? जो बाकी क्षेत्रीय पार्टियाँ हैं, बात करें अगर वहाँ पर इनेलो की या बा, बात करें वहाँ पर बा, जो बाकी क्षेत्रीय पार्टियां हैं उनको कितना घाटा होगा? और इन्हीं सब सवालों का जवाब देने के लिए मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी ब्रह्मांश जी। ब्रह्मांश जी, आपका बहुत स्वागत है। babita phogat ने भाजपा ज्वाइन कर ली है, किस तरह देखते हैं आप?
जी देखिए, babita phogat ने जैसे आज भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की है, ये एक बड़े बड़ी रणनीति है अमित शाह की आने वाले विधानसभा चुनाव में जो साल के आखिर में हरियाणा में होने वाले हैं, उसको देखते हुए ये कदम लिया गया है।
हम्म हम्म हम्म
ये एक बड़ी संजीवनी, जैसा कि आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी के लिए आने वाले चुनाव में होगी, क्योंकि जो गीता babita phogat है, इनकी एक बड़ी फैन फॉलोइंग है, ओलंपिक पदक विजेता है ये, कॉमनवेल्थ में भी इनका पदक जीत चुकी हैं, तो एक बड़ा तबका है जो इन्हें फॉलो करता है और इन्हें सपोर्ट करता है।
हम्म
तो निश्चित ही जो उनका फॉलोवर्स हैं वो बीजेपी को वोट करेंगे या उन्हें बीजेपी को इनका बड़ा समर्थन भी मिलेगा। तो इसे देखते हुए, आने वाले विधानसभा चुनाव को देखते हुए ये एक बड़ा वार है विपक्षी पार्टियों पर अमित शाह का, जिस babita phogat के कंधे पर रखकर जो उन्होंने आज चलाया है।
हम्म जी, वाकई बहुत बड़ा निशाना साधा है babita phogat के कंधे पर निशाना साधा है अमित शाह ने। और आपको मैं बता दूं कि इस बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी एम पी के जो चुनाव हुए थे, मतलब लोकसभा चुनाव, हरियाणा की दस सीटें हैं वहां पर सांसद की और कुल मिलाकर दसों की दसों सीटें बीजेपी ने अपनी सीटें जो है बीजेपी ने अपने खाते में दर्ज करा ली। यानी कुल मिलाकर भले ही मनोहर लाल खट्टर किसी भी तरह का विवादास्पद बयान देते रहे हों, भले ही रियान इंटरनेशनल का मसला जो है मनोहर लाल खट्टर के लिए मुश्किलें पैदा कर जाएगा हरियाणा विधानसभा चुनाव में, बाकी जो जमीनी मुद्दे हैं वो तो मनोहर लाल खट्टर के लिए कहीं ना कहीं मुश्किलें पैदा करेंगे ही और वो कहीं ना कहीं गैर जाट मुख्यमंत्री हैं, जाहिर सी बात है, और वो भी कहीं ना कहीं उनके लिए मुश्किलें होने वाली हैं आने वाले वक्त में। लेकिन कुल मिलाकर babita phogat का जो ट्रम्प कार्ड खेला है बीजेपी ने, ऐसे में क्या लगता है, हरियाणा जो कि कही जाती है कि दंगल का एक वो राज्य माना जाता है, वहां से अधिकतर लोग जो है स्पोर्ट्स में आते हैं, जाहिर सी बात है, तो ऐसे में एक अपने पिता के साथ शामिल हुई हैं, तो क्या उनकी एक अपील पर अब बीजेपी के लिए वहां पर ऐसे ऐसे जीतना एकदम आसान हो गया है?
जी देखिए, इतना आसान तो नहीं होगा क्योंकि विपक्षी पार्टी वहाँ पर जो है इनेलो के साथ, जैसा आपने कहा कि एक जाट नेता खट्टर एक गैर जाट नेता है, तो उन्होंने एक जाट नेता जा, जो खिलाड़ी हैं ये जाट ही हैं, तो उस समुदाय को उन्होंने आकर्षित करने की कोशिश की है।
जी। हम्म हम्म जी।
तो बीजेपी के रास्ता तो वैसे भी काफ़ी आसान था, जैसा कि आपने बताया कि लोकसभा चुनाव में उन्होंने हरियाणा में क्लीन स्वीप क्लीन स्वीप किया है, तो बीजेपी बीजेपी के लिए हरियाणा का रास्ता तो पहले से ही आसान था, लेकिन उस रास्ते को और आसान ज़रूर बीजेपी ने इस कदम से बनाया है।
हम्म हम्म इस कदम से बना तो दिया है। और इसी बीच जिस तरह से कि जन नायक जनता पार्टी और बसपा का गठबंधन हमें देखने को मिला है हरियाणा में, उससे क्या नहीं लगता कि मुश्किलें पैदा हो सकती हैं बीजेपी के लिए? क्योंकि जिस तरह से हम वहाँ पे ओम प्रकाश चौटाला का वर्चस्व दे चुके हैं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा का वर्चस्व दे चुके हैं, कांग्रेस का भी वहाँ पे कोई आधार नजर नहीं आ रहा है और सोनिया गांधी अध्यक्ष बन गई हैं। इसके बाद ये कहा भी जा रहा है कि हरियाणा और दिल्ली को लेकर उनका सबसे ज्यादा फोकस होगा। तो ऐसे में कुल मिलाकर विपक्षी पार्टियों किस तरह से सामना करेगी बीजेपी फिर हरियाणा में?
जी देखिए, अगर हम पिछले थोड़े दिनों पहले देखें तो बीजेपी की खट्टर सरकार से पहले वहाँ कांग्रेस का ही शासन था।
हम्म हम्म
जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा है वहाँ के सी एम थे, तो काफ़ी सारा रुझान कांग्रेस की तरफ था, लेकिन मोदी लहर में वो उनका जो वेव थी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की, वो हरियाणा से बह गई और इनेलो का वर्चस्व वहाँ पर काफ़ी लंबे टाइम से ख़त्म होता रहा है धीरे धीरे, और अब उनके परिवार में भी फूट पड़ गई है।
हम्म हम्म
ओम प्रकाश चौटाला के जो बेटे हैं अजय चौटाला, अभय चौटाला, उन दोनों में फूट पड़ गई और पार्टी से बड़े बेटे अजय चौटाला जो कि अब जेल में हैं, वो उनके बेटे ने अब नई नई पार्टी बना ली है जे जे पी, जननायक जनता पार्टी, और उसके बाद से इनेलो लगातार टूटती चली गई है।
हम्म
तो विपक्ष तो उनके सामने कहीं हरियाणा में नज़र नहीं आ रहा है भारतीय जनता पार्टी के। तो रास्ता बीजेपी का बहुत साफ है हरियाणा में कि आने वाले विधानसभा चुनाव में काफ़ी उम्मीदें हैं कि भारतीय जनता पार्टी ही जीत दर्ज कर पाएगी।
लेकिन ब्रह्मांश जी, मनोहर लाल खट्टर की जिस तरह की कार्यशैली है वो विवा, वो विवादों में नहीं आ रही भी। उन्होंने हाल ही में धारा तीन सौ सत्तर को लेकर जो स्टेटमेंट दिया, इसके अलावा जो रयान इंटरनेशनल का केस हुआ, इसके अलावा जो कई अहम मुद्दे जो हरियाणवी सिंगर वहां पे मारे गए, आपको नहीं लगता है कि वो भी एक फैक्ट है जिससे भी बीजेपी को खतरा पैदा हो सकता है हरियाणा में,
जी, मनोहर लाल खट्टर ही और उनके अलावा अनिल विज एक ऐसे मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री रहे हैं, जो विवादास्पद बयान लगातार देते रहे हैं, लेकिन उस सब के बाद भी लोकसभा चुनाव में जैसी लहर भारतीय जनता पार्टी ने वहां दिखाई है, उससे काफ़ी हद तक ये लग रहा है कि आने वाला विधानसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए हरियाणा का काफ़ी आसान होने वाला है।
जो विवादास्पद बयान देते हैं? काफी आसान होने वाला है हरियाणा विधानसभा चुनाव। लेकिन फिलहाल अब देखना होगा कि babita phogat ने फिलहाल आज भाजपा ज्वाइन तो कर ली है, लेकिन उनका फायदा बीजेपी को कितना मिलता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि अमित शाह बिना सोचे समझे कोई रणनीति खेलते नहीं है। अगर उन्हें रणनीति खेली है तो पीछे कुछ वजह जरूर होगी। और हर कोई जानता है इंटरनेशनल रेसलर हैं babita phogat, तो उनकी फैन फॉलोइंग जबरदस्त है। उनके पिता जो है महावीर फोगाट, उनकी शायद एक अपील पर जो है उनके चाहने वाले बीजेपी को वोट कर सकते हैं। जाहिर सी बात है, बहुत बड़ा ट्रम्प कार्ड है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि जो विरोधी पार्टियां हैं, खासकर जो इनेलो है और जो बाकी जो गठबंधन वहां पे हमें देखने को मिला है, और उसके अलावा कांग्रेस क्या करेगी कांग्रेस, क्योंकि अब कांग्रेस के पास तो अब यही कुछ ऐसे राज्य हैं जो आने वाले वक्त में जिनमें चुनाव होने वाले हैं, वहां पर अगर वापसी करती है तो ये कहीं ना कहीं सोनिया गांधी के लिए सबसे ज्यादा एक हम देख सकते हैं फायदेमंद के तौर पर। लेकिन हाँ, कुल मिलाकर बीजेपी ने जो है हरियाणा में चुनाव से पहले ही बाजी मार ली है, ऐसा कहूँ तो गलत नहीं होगा। नमस्कार।